Hello everyone, welcome welcome back to my channel. I am Khushboo Singh और आज इस वीडियो में मैं आपको organza saree की ड्रेपिंग नॉर्मल पेटीकोट के ऊपर करना सिखाऊंगी। शेप वेयर के ऊपर बहुत सारी वीडियोस है ऑलरेडी, लेकिन आप इसको कैसे पहन सकते हो कॉटन की नॉर्मल पेटीकोट के ऊपर, वो आज मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे जो आप ये saree देख रहे हो आपको मिल जाएगी इसकी लिंक, क्योंकि ये मैंने मीशो से परचेज़ करी थी। जब भी आप पेटीकोट बांधते हो ना तो इसकी डोरी हमेशा आप राइट की तरफ बांधिएगा, फ्रंट में मत बांधिएगा, वरना डोरी की मोटाई भी आपकी टमी के ऊपर दिखेगी। इसीलिए हमें उसको राइट की तरफ बांधना है। और जो इसकी प्लीट्स बनती है ना, क्योंकि हम सामने की तरफ टक करते हैं तो वो फुली फुली दिखती है ऑर्गेन्जा की saree में, इसलिए हमें इसको फ्लैट रखना है पेटीकोट को अपनी टमी के पास। और जो एक्स्ट्रा प्लीट्स आती हैं पेटीकोट की उसको हमें पीछे की तरफ करना है, जैसा मैंने आपको दिखाया। अब चलिए saree की जो नॉन पल्लू साइड है हम उसको अपनी राइट हैंड की तरफ ले आएंगे और उसके बाद नॉर्मली जैसे हम टक करते हैं अपनी saree को उसी तरीके से टक करेंगे। एक और बात कि हमारी इस रेगुलर पेटीकोट में ना कमर के पास कोई इलास्टिक बैंड नहीं होती है, तो जब आप saree इसमें टक करोगे तो इसकी फिटिंग, डोरी की फिटिंग ना और थोड़ी ज़्यादा टाइट होगी। तो आप पहले से ही डोरी को उतना ही बांधिएगा टाइट करके जितना कि अगर आप फैब्रिक भी टक कर रहे हो तो उसकी जो टाइटनेस है वो आपको ज़्यादा सफोकेट ना करे। ठीक है, I hope आप मेरी बात समझ रहे होगे। वैसे तो saree का जो फर्स्ट स्टेप है, जो बेसिक राउंड है हमारा, वो हर किसी को इजी लगता है, हर कोई अपने तरीके से इसको पूरा करते हैं। लेकिन मैं आपको बोलूँगी कि अगर आप ऐसी नॉर्मल फैली हुई पेटीकोट पहन रहे हो तो अपना बेसिक राउंड थोड़ा सा टाइट कर लीजिएगा। अब इसके बाद हमें अपना पल्लू का सिरा लेना है और उसको एक बार इस तरीके से हाफ हमें घुमा लेना है। अब पल्लू में जो लेंथ हमें लगनी है वो हम पहले ही यहाँ पे इसको निकाल लेते हैं। तो पल्लू बनाने के लिए ऊपर का जो बॉर्डर लाइन है आपको सिंपली उसको ऐसे फोल्ड करके एक एक करके दोनों साइड की फैब्रिक पकड़नी है। ऐसा इसलिए ताकि जो नीचे की बॉर्डर लाइन है वो कहीं हमारी ऊपर नीचे ना हो जाए, बस इसीलिए मैं इसको इस तरीके से पकड़ रही हूँ। इसमें क्या होगा ना कि कम टाइम में आपकी जो लॉन्ग पल्लू आप लेने वाले हो वो आपकी कम टाइम में गैदर हो जाएगी। तो सिंपली हमें यही करना है। अगर एंड वाली बॉर्डर लाइन के लिए फैब्रिक ज़्यादा बच रही है, कम बच रही है, तो आप उसको मैनेज कर लीजिएगा। इसके बाद हम यहाँ पे फैब्रिक को थोड़ा फोल्ड करके इस तरीके से इनको प्रेस कर देंगे। इसमें क्या होगा कि इनकी क्रीज लाइन ना बिल्कुल सही से अपनी जगह पे सेट हो जाएंगी। और एंड पे मैंने एक छोटा सा सेफ्टी पिन लगाया है, जिसकी वजह से जो लॉन्ग पल्लू आप देख रहे हो ना, ये बिल्कुल एंड तक एकदम सिमटी हुई है। अगर ये सेफ्टी पिन हम नहीं लगाएंगे तो हमारा पल्लू बिल्कुल फूल जाएगा।
चलिए अब कंधे पर हम यहाँ पे सेफ्टी पिन भी यूज़ कर लेते हैं। अब आप बोलोगे सेफ्टी पिन क्यों यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे तो हम यू पिन या एक्स क्लिप यूज़ कर सकते थे। हाँ, कर तो सकते थे, लेकिन यहाँ पे जो हमारा फैब्रिक है वो हमारे यू पिन से ना निकल सकता है, इसीलिए हमें कोई चांस नहीं लेना चाहिए। हम इसको डायरेक्टली छोटी साइज़ की सेफ्टी पिन से सिक्योर कर सकते हैं। अब सामने की कुछ लेंथ हम उसको एज it is ही पकड़ेंगे और हाथों से प्रेस करेंगे। देन जो ये वाली ट्रिक होती है, इसमें पल्लू की फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ ये वाली ट्रिक। इसमें आप चाहो तो दूसरी सेफ्टी पिन यूज़ कर सकते हो, लेकिन हमें ऐसी साड़ियों में ना ज़्यादा सेफ्टी पिन्स यूज़ नहीं करनी चाहिए। जहाँ रिक्वायर्ड है, जहाँ बहुत ज़रूरी है, वहीं पे यूज़ करना चाहिए। तो आप देखिए ऐसे पल्लू की फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। यहाँ पे आपकी एक एक प्लीट्स ना बहुत अच्छे से अपनी जगह पर बैठ जाती हैं। चलिए अब हम आ जाते हैं अपनी कमर वाली सेटिंग पर। तो यहाँ पे हम कोई यू पिन या एक्स क्लिप यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि वो काम नहीं करेगा। तो हम बिल्कुल स्मॉल साइज़ की सेफ्टी पिन यूज़ करेंगे और उस सेफ्टी पिन में हम कागज़ का टुकड़ा इंसर्ट कर देंगे। इसके बाद एक एक करके हम यहाँ पे प्लीट्स बनाएंगे और यहाँ पे आप ज़्यादा प्लीट्स मत बनाइएगा, मैक्सिमम दो से तीन प्लीट्स आपकी बहुत है। चलिए अब यहाँ पर हम इकट्ठा जहाँ पे प्ली-, प्लीट्स को पकड़े हैं वहाँ वो वाली छोटी सेफ्टी पिन यूज़ कर लेंगे। अब आपको बनानी है सेंटर प्लीट। सेंटर प्लीट इस साड़ी में हमेशा आपको चौड़ा ही रखना है, इसका ध्यान रखिएगा। तो चौड़ी प्लीट्स बनाने के लिए जो ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ उंगलियों के सहारे, वही ट्रिक आपको काम करेगी। इसके अलावा जो कैंची वाली ट्रिक है वो इतनी चौड़ी प्लीट्स आपको नहीं बनाने देगा, क्योंकि उसमें हम उंगलियों को जितना फैलाते हैं ना वो बस उतने दूर तक ही रहता है। तो इसीलिए ये जो फोर फिंगर वाला ट्रिक है आप इसको कीजिएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने कोई यहाँ पे प्लीट सेटिंग नहीं करी है, बट फिर भी जिस तरीके से मैंने इसको पकड़ा हुआ है उसी वजह से ये अपनी जगह पर इकट्ठी सेट हो गई हैं। अब हम सभी प्लीट्स की फैब्रिक को टक करेंगे अपनी ठीक बेली बटन के पास। इसके बाद यहाँ पे जो फैब्रिक हम टक कर रहे हैं, क्योंकि इसकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा है इसलिए इसके निकलने का चांसेस नहीं है, तो हमें यहाँ पे अननेसेसरी कोई भी सेफ्टी पिन यूज़ करने की नीड नहीं है। तो राइट की जो फर्स्ट प्लीट की पहली लेयर है हम उसको हमेशा एंड में ही टक करेंगे, नहीं तो सेंटर प्लीट में क्या होता है ना कि प्लीट्स हमारी ऊपर नीचे हो जाती है। उसके बाद कमर पे जो हमारी प्लीट्स बनी थी जिसको हमने सेफ्टी पिन से सिक्योर किया था, इनको भी सेट करना बहुत ज़रूरी है, तब जा कर के हमारी फाइनल लुक में कुछ दम दिखेगा। और इसमें हमारा जो साइड वाला ये शोल्डर वाले प्लीट्स है उसकी भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होती है, तो उसको भी हमें सेट करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी शोल्डर प्लीट से लेकर सेंटर प्लीट तक की जो हमारी सेटिंग है, फिनिशिंग है, वो बहुत अच्छी आई है।
सो आई होप आपको ये सभी ट्रिक अच्छे लगे होंगे। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं आप लोगों से मिलती हूँ अपनी अगली नेक्स्ट वीडियो में। So bye.